तो गाइज के साथ दिन होगे माइका ही बहुत चाहते पर ठाइब है इसलिए आजना मैं पहिला के साथ होश्पिटल जा रही हूं तो गाइज होश्पिटल चेना घर जा रहे हैं दवाई हुआ लेके देदा और मैं तो गाइज होश्पिटल चेना हम घर आ गए है रस्ट्रक्टर ने पर्च में लिखी थे दुखार की देवाई है और इतने दवाई ये हैं और भी भाई लेने गया है दिन पर जिन तब एतनी खराब हो जा रहे हैं आज शाद दिन होगे मेरी तक्वेट पर थोड़ा भी शुदानी हो पा रहा है बहुत ज्यादा से थी चुखाम चक्कर आ गया तो गाइस खाना खाने के बार थोड़ा सा बाहर में बैठी हूं तो बहुत तो बहुत तेजवाली लग रही है और अंदर भी बहुत ग्यागनी हो रहे है पशीन और ज्यादा तब फराब हो जा रहे है और रेखो भी श्कुल से आगई तो रेखो बोले है ना एक बार मेरी दीदे ने ना इसका निकालके पीपी वाला बनाया था मतलब इसको निकालके फिर बनाओ तो पीपी वाले वाज आती है तो रेखो बोले है मबवा कि तरह बना दो तो देखती हूं मैं निकलता है इसका तो मैं इसके लिए बना देती तो मैंने बना दिया अब रेखुश को बजाएगी बजा बन गया ना दिखा तो अब बजा तो जब बहार पर बैठे थे तो रेखुश को अब रूत लेके आई थी तो अभी हमना व्लूत खा रही है कि दमक के सब्सक्राइब बहुत टेश्टी हो रही है तो गया सब्सक्राइब फिर भी हम लोग में टहलने आए हैं और मौसम में काफी अच्छा वला हो रहा है घर में बहुत गर्मी हो रही है सुमू रेखो ना पीछे सारे रेखो कहा है रेखो कहा है रेखो इनी छोटे रहे है इसको डिखाने में आफ़ता जा दे उदीदी के माजा तो सुमू रेखो और मैं जा रहे है घूमने तो चले जाओंगे कल परसर तक अपने शुष्णाव तो गाइज मोसम ना काफी मस्त वाला हो रहा है और खेप दिने प्यारे लग रहे है बिलकुल हरे अधनी दूर तक मस्त लग रहा है अधी शाड़े छे हो रहा है रात का मोसम और रेखो सुमू भी आये थे मेरे साथ तहलने और दोने चीप से खारे मस्ती कर रहें तो गाइज हम लोग ना भिभूता लगा के आ गए है तो देखती हूं भिभूता लगा के कल मेरा बुखार से होता है नहीं होता है तो इन्हें बोला कर ना उचावराहे पर डर गए थी मैं किंजास जैसे ही थी तो वही ने बोला फिर हम ना भावी को भावी बैट गेते भावी ने चाई बला बिला थी तो चाई आठी के भी घर को आए है तो गाइज हम ना सड़े शाद भी घर को होजगी है और शुम्बो ने क्या रहे हल्वा तो आज की भी लोग को में हुए इंड्र करते हैं मिलते नक्स लोग के झाल झाल झाल